Hindustani Bhau, ये नाम अक्सर आपने किसी न किसी खबर में जरूर सुना होगा। टीवी रियलिटी शो में नजर आ चुके विकास फाटक उर्फ हिन्दुस्तानी भाऊ आए दिन किसी न किसी वजह से विवाद से जुड़े रहते हैं और खबरों में रहते हैं। इस बार वो चर्चा में है करीब 800 छात्रों को अपनी एक वीडियो के चलते उकसाने के लिए। सोमवार को मुंबई में हुए छात्रों के विरोध प्रदर्शन के बाद मामला अब कोर्ट तक पहुँच गया है। हिन्दुस्तानी भाऊ को मंगलवार को कोर्ट में पेश किया गया, जहाँ पब्लिक prosecuter ने कई मुद्दों को लेकर उन पर आरोप लगाए। लेकिन ऐसा क्या था जो सैकड़ों छात्र सड़क पर आ गए, ये सब बता रहे हैं हम इस रिपोर्ट में। नमस्कार, मैं हूँ कीर्ति और आप देख रहे हैं News Tak. सबसे पहले बात करते हैं छात्रों के विरोध प्रदर्शन के मुद्दे को लेकर। दरअसल छात्र काफी समय से मांग कर रहे हैं कि कोरोना महामारी के दौरान 10वीं और 12वीं की परीक्षा ऑफलाइन नहीं बल्कि ऑनलाइन होनी चाहिए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हिन्दुस्तानी भाऊ यानी कि विकास फाटक पर आरोप है कि उन्होंने इंस्टाग्राम पर 29 जनवरी को एक वीडियो में छात्रों को उकसाते हुए कहा था कि छात्र शिक्षा मंत्री वर्षा गायकवाड़ के घर के बाहर प्रदर्शन करें। सोमवार को बड़ी संख्या में छात्र मंत्री के घर के बाहर जमा हो गए थे, जिसके बाद पुलिस ने उन्हें रोकने के लिए हल्का लाठी चार्ज भी किया था। इस मामले में छात्रों को भड़काने के लिए हिन्दुस्तानी भाऊ और एक दूसरे शख्स इकरार खान को गिरफ्तार किया गया है, जिसके बाद मंगलवार को कोर्ट में इन दोनों की पेशी हुई। पेशी के बाद कस्टडी इन दोनों की ही 4 फरवरी तक बढ़ा दी गई है। वैसे बता दें कि भाऊ के खिलाफ dharavi के अलावा एक FIR नागपुर के अजनी पुलिस स्टेशन में भी दर्ज कराई गई है।
जो भी वीडियोज़ हैं वो सबका एनालिसिस किया जाएगा, उसमें हर पहलू पे इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा और उसमें कौन-कौन शामिल हैं, उसमें स्टूडेंट्स हैं कि और लोग भी हैं, वो सब देखा जाएगा।
वहीं इस मामले को लेकर महाराष्ट्र के गृह मंत्री दिलीप वालसे पाटिल ने पुलिस से इस पूरे मामले की जाँच करने के लिए कहा है। उनका कहना है कि छात्रों का विरोध एक सोची समझी साजिश के तहत हुआ है। तो वहीं कोर्ट में पब्लिक prosecuter प्रसाद जोशी ने फाटक को लेकर कहा कि ऐसी हरकतें करना उनकी आदत बन चुकी है और वो पहले भी कई विवादित मुद्दों से जुड़े रहे हैं। ताजा मुद्दे का उदाहरण देते हुए पब्लिक prosecuter ने कहा कि उन्हें इस मामले में एक लग्जूरियस होटल से गिरफ्तार किया गया, जहाँ वो किसी दूसरे के नाम से ठहरे हुए थे। उनका यह कहना है कि इस मामले की जाँच होनी चाहिए। हालाँकि फाटक ने वीडियो में छात्रों को विरोध प्रदर्शन के बुलाने की बात को छोड़कर अपने ऊपर लगे सभी आरोपों को नकारा है और कहा है कि जो हिंसा हुई वो कुछ असामाजिक तत्वों की करतूत थी। फाटक ने यह भी कहा कि इस मामले में गिरफ्तार हुए दूसरे शख्स इकरार खान को वो नहीं जानते हैं, जबकि फाटक के वकील का कहना है कि उनका मुवक्किल माफी मांग रहा है और हुए नुकसान की भी भरपाई करने के लिए तैयार है। बता दें कि फाटक के खिलाफ आईपीसी की कई धाराओं के तहत मामले दर्ज किए गए हैं। इनमें तीन सौ तिरपन, तीन सौ बत्तीस, चार सौ सत्ताईस, एक सौ नौ, 114 और कई ऐसी धाराओं के तहत मामले दर्ज किए गए हैं। तो वहीं 25 वर्षीय इकरार खान को लेकर पुलिस का मानना है कि वो छात्र नहीं है और dharavi में एक कपड़े की फैक्ट्री में काम करता है। बात करें hindustani bhau की तो वो बॉलीवुड अभिनेता संजय दत्त के वास्तव फिल्म के कैरेक्टर से काफी इंस्पायर लगते हैं और हमेशा उसी लुक को कैरी भी करते हैं। साल 2013 में उन्होंने यूट्यूब पर पहली बार वीडियो डालना शुरू किया था, लेकिन सबसे ज्यादा लाइमलाइट में वो बिग बॉस 13 के दौरान आए। विकास फाटक उर्फ हिन्दुस्तानी भाऊ मुंबई के एक लोकल मीडिया हाउस में बतौर रिपोर्टर भी काम कर चुके हैं।